इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि Mouth Wash का इस्तेमाल क्यों करना चाहिए। हालांकि इसके फ़ायदे और नुकसान दोनों ही हैं, पर फ़ायदे और नुकसान हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। उसका इस्तेमाल क्यों करना चाहिए हम आपको बताएंगे। और दूसरा, यदि आप किसी doctor की परामर्श चाहते हैं आयुर्वेद से रिलेटेड, तो आप वेदांश डॉट कॉम पे जाकर आप कॉल कर सकते हैं। वहाँ पे आयुर्वेद से रिलेटेड आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं या जो बीमारियाँ हैं उसके सॉल्यूशन आपको दिए जा सकते हैं। देखिए, मुंह की सफाई और सांसों को ताज़ा रखने के लिए कुछ लोग Mouth Wash का सहारा लेते हैं, लेकिन इसके फ़ायदे नुकसान दोनों हैं जो मैं आपको बताऊंगा ही। तो सबसे पहले तो Mouth Wash क्या है ये मैं आपको बता दूं। देखिए, ब्रश करने से सिर्फ मुंह की पूरी सफाई नहीं हो सकती है। ओरल हाइजीन मेंटेन करने के लिए हमें ब्रश के साथ साथ जीभ की सफाई और Mouth Wash भी करना होता है। हम में से कई लोग ऐसे हैं जो दिन भर में एक या दो बार ब्रश कर लेते हैं और हमें लगता है कि भाई हमारा मुंह साफ हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। पूरी तरह से ये साफ नहीं हो पाता है। मुंह की अच्छे से सफाई के लिए बीच-बीच में आप कुल्ला कीजिए, Mouth Wash कीजिए। कई हेल्थ एक्सपर्ट दांतों और जीभ की सफाई के साथ-साथ Mouth Wash करने की सलाह भी देते हैं। हमारे मुंह में मौजूद हानिकारक बैक्टीरिया को मारने के लिए Mouth Wash से कुल्ला करने की आवश्यकता होती है। तो ये एक तरह का एंटीसेप्टिक होता है। नहीं, जब आप कुल्ला करते हो तो हमारे, अ, पोर्स में जो, अ, छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स रह जाते हैं वो कुल्ला से बाहर निकल जाता है, जर्म्स होते हैं। तो Mouth Wash में जो एंटीसेप्टिक होता है वो एंटीसेप्टिक उन जर्म्स को मार देता है। तो इससे सांस में होने वाली बदबू की समस्या से आप निजात पा जाते हो। मुंह के जो दुर्गंध होते हैं उससे आप निजात पा सकते हो। आपके दांत सड़ेंगे नहीं। और सांसों को ताज़ा रखने के लिए और दांतों की कई समस्याओं को दूर करने के लिए आप इसे दिन में दो बार एटलीस्ट Mouth Wash कर सकते हो आप।
तो इसका भी अपना एक तरीका होता है कि भाई Mouth Wash कैसे करें। कुछ Mouth Wash तो चलो घर में ही बनाए जाते हैं, जिसमें आप जवाइन वगैरह जो बनाया जाता है, ये तो आप यूट्यूब पे या फिर गूगल पे देख के आप बना सकते हैं। और बहुत सारे अच्छे ब्रांड्स भी हैं जो आपको मेडिकल्स में मिल जाएंगे। तो बस उसमें क्या करना है, आपको अपना जो मात्रा लेनी है वो मात्रा उतनी ही होनी चाहिए जिससे कि आप कुल्ला कर सको। तो आपने समझ लीजिए उसके अंदर जो ढक्कन होता है उसमें से आपने दो तीन तीन ढक्कन आपने निकाल लिया और आपने मुंह में डाल के आप पूरी तरह से कुल्ला करो, इस तरह जो है बिल्कुल उस पर दिशा निर्देश भी लिखा रहता है, आप यूं करके कुल्ला करके आप उसे फेंक सकते हैं। उसे अंदर नहीं लेना होता है और एटलीस्ट 10 सेकेंड अपने मुंह में रखना आपको, उसके बाद थूक दीजिए और पानी मत, पानी फिर मत, पानी से मत कुल्ला कीजिएगा। तो यही उसका तरीका है। और बेसिकली ये जर्म्स वगैरह मारने के लिए तो करते ही हैं। मुंह से दुर्गंध को दूर करने में Mouth Wash की खास भूमिका होता है और इसके इस्तेमाल से मुंह की दुर्गंध दूर होने के साथ ही सांसों की ताजगी भी बढ़ती है। Mouth Wash के इस्तेमाल से मुंह में मौजूद बैक्टीरिया भी समाप्त हो जाते हैं और इसके साथ ही ये मुंह में बनने वाले सभी ढीले कणों को भी साफ करने में मदद करता है। Mouth Wash का रोज़ाना इस्तेमाल करने से मुंह के छालों को आप दूर कर सकते हो। Mouth Wash का इस्तेमाल मसूड़ों तथा दांतों में जमने वाले प्लाक को बनने से रोकने में काफ़ी सहायक होता है। आपकी सांसें हमेशा फ्रेश रहेगी। टूथपेस्ट करने के बाद अगर आप Mouth Wash करते हैं तो इससे लंबे समय तक आपका मुंह फ्रेश रहता है। साथ ही सांसों में आने वाली बदबू से भी छुटकारा मिलता है। कैविटीज़ की समस्या दूर होती है। कैविटीज़ की समस्या किसी भी उम्र के लोग को हो सकती है, इसलिए हर एक उम्र के लोग के लिए Mouth Wash ज़रूरी होता है। दरअसल अधिकतर जो Mouth Wash होते हैं उसमें फ्लोराइड होता है, फ्लोराइड जो कैविटीज़ को दूर करने में आपकी मदद करता है। तो इतने सारे इसके फ़ायदे हैं। तो मेरे ख्याल से जितने भी फ़ायदे होते हैं मैंने आपको बता दिया है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।